प्रप्रपटी गुरुकुल चैनल जो के रियल स्टेट ट्रेइनिंग प्रोग्राम का काम करता है रियल स्टेट पर एक्सपाइट एडवाईज देने का काम करता है इस लग चैनल में आप सबी का स्वगत है और मैं हूं का वाली रियल स्टेट मेंटर रियल स्टेट बुक्स का ऑथर मोटिवेशन स्पीकर आज का जो टॉपिक है रियल स्टेट बिजिनस यह मैंने लिगा है सैलरी और कमिशन यह क्या है इन दिनों में मेरे वीडियो देखके लोगों का मेरे पास आना जाना लगा रहते हैं काफी आत हैं इन्वेस्टमेंट करके लोगों ने बहुत अच्छा पैसा कमाया इसमें भी कोई डाउट नहीं तो वह मेरे से एक दिन प्रसनल कोश्चन पूशने लगे कि आपको यदि आप 20 साल के बच्चे बन जो भी 20 साल के नौजवान तो अब आप क्या करोगे नौकरी करना चाह हैं तो पांच जगा पर चैली लेगे देख ली कुछ नहीं रखा उसमें सेलरी में की ट्रेडिंग है और कुछ नहीं हम नौ से पांच टाइम बेजते हैं और उसके बदले में हमें इतना सारा मिलता है जिसको हम पूरा परवार खाई नहीं सकता हूं तो कहते फिर क्या करना मैंने का हम कमिश्न पर काम कर आदमी हमेशा आगे जाता है यदि मैं जीरो लेवल से शुरू करूँ आज मैं रियर सेंट का काम शुरू करके यहां से serp चुरू होती होती यहा चली जाएगी 100 повторs चलिए्ग क्योंके कमिशन पर काम करने गौ्ट का मतलब है खे आपको टाइम के हिसाब से पैसा नहीं मिलता काम के उपर जो रिजन को मिलता है उसके उपर आपको पैसा मिलता है LIC में लोग क्रोड़ों रुपेश सालों के कमा रहे हैं और जो दूसरे काम है जो अपने कारों की सेल प्रचेस लोग करते हैं उसमें लोगों को सेलरी के साथ इंसेंटिवी दिया जाता है तो इंसेंटिव के साथ उनकी ग्रोथ ऐसे जाती है जबके सेलरी में आप जितना मरजी काम कर लो दस से पांच कर लो दस से कई बार हम साथ वज़ तक भी बैंक में बैठते रहें तो हमारी जो सेलरी फिक्स थी हमें सो और प्याव फालतू नहीं मिल सकता था इसमें हमारी कम्निकेशन स्किल के हिसाब से हमारी काम करने की जो कशमता है उसके हिसाब से में पैसे मिलते हैं यहां पर हमारी ग्रोथ ज्यादा है तो मैं यह करना चाहता हूं आपको भी यदि आपको यह लगता है कि आप से ज्यादा पैसे कहीं कमा सकते हो तो उस काम में कमा सकते हो जह चाहा था कि यहार आपने करना है तो मैंने करने नहीं जो करना है मतलब भैंक से आपने मेरे को निकालना है तो निकाल दो जो मर्जी ओंगर के आर मैं भी समयता हूं इस बात को कि जो आप यहां पर काम कर रहे हो वो बैंक की सहल रिको समने तो वी किसल यह तो मैंंक mu Letter यह करता कि मैं रिजैन कर दूँ बैंक से तो मेरा बैंस यह था कि वह मेरे को निकाल दें ताकि मेरे पास एक चांस ये रहे कि मैं ओट में जाके यदि मेरे कोई दोबारे जरूरत पड़े बैंक की नोकरी की तो मैं दोबारे वो नोकरी हसल कर सकूँ तो मैं मेरा मकसद सिर्फ इतनी था और कोई बतलब बतल नहीं था लेकिन जैसे जैसे समय के साथ कलियर होता चला गया हमने नोकरी खु करी गी और आप ही यकिन नहीं करोगे दोजार तीन और चार में एक साल में महिन्गे तो 78 डील्स करी दे मोर दें 78 मतलब हो सकता 80 डील्स हूँ कितने साल में एक साल तो 13 मतलब यह समझा भी कितनी 6 डील एक उसकी बनती है 6 डील से भी जाद एक महिने में 6 डील से जधा बनती है तो है समझे लो कि कहां मेरी बैंक कि लोकरी दसे अरपर सेली थी तब समझे तो यह 70 तर डील चरफ मैं चलो मैंने करते जिस के सmmos real कि है तो मेरा मनं था कि आपके साथ भी जो मेरा यूटीव चैनल देखती हैं, उन्के साथ भी मैं यह बात जरूर शियर करनूँ। यदि आप में दम हैं यदि आप में गट्स हैं यदि आप में सकिल है तो आप डेफिनिटली ये कम करो यदि आप में कहीं कॉन्फिडेंस की कमी है आप सीखना शुरू करो पढ़ना शुरू करो ट्रेनिंग लेना शुरू करो अपने आपके उपर पैसे खर्चो यदि जो से से मंडेर केशन में कॉनफिडेंस आता है माप की प्रसनेल्टी डिवेलमेंट होती है सब कुछ आता है उसमें तो यदि हम देखें जितने भी बड़े बड़े आदमी जितने भी दुनिया में राज कर रहे हैं चाहे हो लीडर हूं चाहे हो कोई बहुत बड़े बिजनसमेन हो उन्होंने अपना time self education के ऊपर invest किया है यदि आप अपना time self education के ऊपर invest कर लोगे तो मैं कह रहा हूँ आपका कोई भी आपको नीचे लाही नहीं सकता आपका confidence level इतना बड़िया हो जाएगा कि सामने वड़ा बंदा आपसे परभावित होके जाएगा और हमारी जंक क्या है लोगों सामने वालों से मेरे सामने कोई बंदा बैठा है क्रीदने वाला या बेचने वाला यदि मैं उसको प्रभावति कर गया तो मेरी जीत है यदि वो मेरे को प्रभावति कर गया तो उसकी जीत है तो जीतना तो हमने यह तो नहीं जाते हैं सामने वाला जीते यदि हमने जीतना तो हमारे जीतने के लिए हमारे पास एज्यूकेशन होनी पहुंच हो तो दोस्तों उमीद करता हूं यह जो टॉपिक है सिंपल सा टॉपिक था आपको समझाएगा जरूर वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर कर देना कोई सवाल हो कमेंट बॉक्स में चैनल सब्सक्राइब करके गंटी बला बटन भी दुबालो यह मैं बार बार कहना पड़ता है मेरे को तो उमीद करता हूं इस टॉपिक से आपको एक नई दिशा मिलेगी और जिस दिन आपको नई दिशा मिल गई तो उस दिन तय है कि आपको नई दशा भी मिलेगी क्योंक सबसे इंपोर्टेंट काम है जिंदगी में लोग मेरे को जितना मरजी कहें मैं बहुत एक्सपार्ट हूं यह आज भी मैं रोज सीखता हूं रोजानना कोई ना कोई चीज मेरे मेरे जिन्दगी में नहीं आती है तो उसको नोट करो और नोट करके ठीक है अपना आगे बढ जा रहा है उसको जीतने से उसको काम्याब होने से कोई नहीं रोख सरता थेंक यूवेरी मच्छ मिलता हूं जल्दी एक नहीं टॉपिकर कि अगर कि अगर